दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जो देख रहे हैं, यह वनस्पति बहुत ही दिव्य और पवित्र है। इसका औषधि के रूप में प्रयोग होता है और साथ साथ हमारे संस्कृति यानी हमारे जो पूजा पाठ जो कल्चर है उसमें भी इसका प्रयोग होता है। देख लीजिए, इसको पहचान लीजिए। बहुत ही साधारण सा पौधा है। इसमें इस तरह के लाल लाल फूल होते हैं और इस तरह के इसके पत्ते होते हैं। अगर आपके शरीर में कमजोरी है, आपके शरीर में शक्ति नहीं आ रही है, आपको थकान फील होता है, अगर किसी को अंदरूनी ताकत की समस्या है या पथरी की समस्या है या फिर आपका लीवर कमज़ोर हो या फिर आपके स्किन में किसी तरह का इन्फेक्शन हो, त्वचा रोग हो या फिर कब्ज की शिकायत हो, उसमें इसका बहुत अच्छा फ़ायदा होता है दोस्तों और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट भी मिलता है। आंखों की रोशनी को बढ़ाता है, आपकी स्किन की चमक को बढ़ाता है, आपके बालों को बढ़ाता है, लंबा घने और मुलायम करता है, बालों की झड़ने की समस्या को रोकता है। तो दोस्तों, इस तरह की अगर आपको प्रॉब्लम है तो इससे ढेर सारा आप सहायता ले सकते हैं इसका प्रयोग करके। दोस्तों, आयुर्वेद में इस तरह के इसके बहुत सारे जिक्र हैं और आज भी इसका प्रयोग किया जाता है। बहुत सारे ऐसे सौंदर्य प्रसाधन प्रयोग में इसका प्रयोग भी होता है और ताकत बढ़ाने वाली दवाओं में भी इसका प्रयोग होता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके हम आपको इसके फ़ायदे के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक कर देना। आप एक लाइक करते हैं तो हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है और आपके लिए वीडियो बनाने का मन करने लगता है। तो सबसे पहले दोस्तों इसका नाम बताते हैं। इसका नाम है गुड़हल का फूल। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, आपने आप इसको जानते भी होंगे, पहचानते भी होंगे, कहीं ना कहीं आपको ज़रूर नज़र आता है, कोई अपने गमले में लगाता है या फिर आसपास कहीं भी है मिल जाता है। दोस्तों, कहीं कहीं इसको अड़हुल के फूल के नाम से जानते हैं और इसको लोग लाल फूल के नाम से भी जानते हैं। आपके क्षेत्र में भी इसको किसी नाम से जाना जाता होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपके क्षेत्र में इसको किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों, जब आप कमेंट करके और अपने क्षेत्र के हिसाब से जब आप वनस्पतियों का नाम बताते हैं तो लोगों को पहचानने और जानने में काफ़ी आसानी हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस फूल को, इस फ्लावर को आपके क्षेत्र में किस नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे कमजोरी को दूर करने के लिए, दुर्बलता को दूर करने के लिए, शीघ्रपतन और धातु की समस्याओं को दूर करने के लिए। लेकिन दोस्तों, आज के वीडियो में हम जो बताएंगे बिल्कुल नेचुरल है, बिल्कुल आप इसको अपने तरीके से इस्तेमाल करेंगे, नेचुरल तरीके का अगर प्रयोग करेंगे तो आपको ज़्यादा कोई भी नुकसान वगैरह नहीं होगा और आपको भरपूर फ़ायदा होगा और साथ में आपके पैसे भी बचेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, इसके ढेर सारे फूल लाने हैं, जो लाल लाल फूल देख रहे हैं, इसको फूल को इकट्ठा कर लें।
और उस फूल को पीस करके उसका 10 ग्राम की मात्रा में रस निकाल लीजिए और सुबह शाम 10 10 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम अगर आप सेवन करते हैं, या फिर आपका, आपको एक और तरीका बताता हूँ इसका। इसको फूल को ढेर सारा लाइए और उसको सुखा करके पाउडर बना के रख लीजिए, छाए में सुखाइएगा दोस्तों। और 10 ग्राम की मात्रा में चूर्ण लेकर के दिन में सुबह शाम दूध के साथ या दूध नहीं है तो पानी के साथ भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों एक तरीका और मैं बता रहा हूँ, तीसरा, गुड़हल के फूल का गुलकंद बनाया जाता है। तो आपको क्या करना है, ढेर सारे गुड़हल के फूल लाने हैं। आप इसके साथ आप पूरे खिले हुए फूल भी लाएं और इसकी कलियां दोनों को लाएं, ऐसा है ना, मतलब ये नहीं कि पूरा पूरा खिला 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 भी तो लाएं और इसकी कलियों दोनों को लाएं, जो अधिक पूरी खिली पूरी खिलने वाली होती है उसको, पूरी बंद नहीं, खिलने वाली। दोस्तों तो आप जो फूल लाएंगे, जितनी मात्रा में फूल ला रहे हैं उतनी मात्रा में आपको मिश्री लेना है। मिश्री को टुकड़े टुकड़े होते हैं, रॉक शुगर जिसको बोलते हैं, तो उसको तोड़ करके पीस करके उसका पाउडर बना लें। और फिर इन इस जो फूल है उस फूल को आप क्या करें, इसको हथेली पर रखें ढेर सारे और उसको मिश्री को लेकर के आपस में रगड़ें, एक बर्तन ले लें उसमें रगड़ते रहें, हाथ को पहले अच्छी तरीके धो लें, रगड़ रगड़ करके फिर उसको रगड़ें खूब देर तक ऐसे ऐसे मसलें, दो पूरे फूल एक उजली फूल एक हाथ में जितना फूल आ जाए और मिश्री लेकर के रगड़ें, खूब रगड़ें, रगड़ करके फिर वो रगड़ रगड़ करके क्या होगा कि उसमें मिल जाएगा, उसमें सारे मिश्री उसमें सोख लेगा, उसके बाद रस निकलेगा और उसमें समा जाएगी। फिर इसको क्या करें, एक जार में भर लें, पूरे अच्छी तरीके से जार में भर के, और इसको धूप में रखा करें, दिन में धूप में रखा करें और रात में छाया में रख दिया करें। इक्कीस दिन तक इस तरह करें। इक्कीस दिन में धूप जब लगेगी तो उसमें जो गुड़हल होगा वह गुलकंद बन जाएगा, जैसे जेम होता है ना, जेम की तरह गुलकंद बन जाएगा। और उस गुलकंद गुलकंद का आप सेवन करें, आप उसको एक चम्मच निकालें, दिन में दो बार भी कर सकते हैं या एक बार, जिस तरह से आप करना चाहे कर सकते हैं। रोटी में लगा के खा सकते हैं या फिर उसको दूध के साथ ले सकते हैं या फिर पानी के साथ इस तरह ले सकते हैं। बड़ा ही फ़ायदेमंद है। और गुलकंद गुड़हल का बना बनाया मार्केट में मिलता है तो आप खरीद सकते हैं। जो जेम वगैरह बेचते हैं, जो बड़ी बड़ी दुकानें होती हैं वहाँ पे मिलता है, तो आप वहाँ से ला करके उसका सेवन कर सकते हैं या फिर अपने घर पे बना सकते हैं। दोस्तों अगर इसका आप इस तरह सेवन करेंगे ना तो आपकी क्षमता बढ़ जाएगी, आपके दिमाग को तेज करेगा, आपकी चेहरे पे चमक लाएगा, स्किन आपको, आपके ये खून को भी बढ़ाता है। दोस्तों आंखों की चमक को बढ़ाता है, इसमें विटामिन ए पाया जाता है, आपके खून को बढ़ाता है, आंखों की चमक को बढ़ाता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है। तो बहुत ही अच्छी दो यह औषधि है। दोस्तों आप इसको बना करके इसका सेवन जरूर करें। दोस्तों कुछ चीज़ों का ध्यान भी रखना पड़ेगा। अगर आपको सर्दी खांसी की समस्या है तो फिर इसका सेवन नहीं करें, क्योंकि इसकी तासीर बहुत ही ठंडी होती है। जब सर्दी खांसी नहीं रहे उस समय सेवन करें। अगर सर्दी खांसी है तो पहले सर्दी खांसी को ठीक कर लें, जब वो ठीक हो जाए, जब आप सामान्य हो जाएं तब आप इसका सेवन करें।
दोस्तों, अगर किसी के खून की कमी है तो इसके पत्तों का रस पिएं। इसके पत्तों में दोस्तों आयरन खूब होता है, तो आप इसके पत्तों को पीस लें और 20 से 25 एमएल की बराबर मात्रा में लेकर के दिन में दो बार सेवन करें तो आपके अंदर की खून की कमी को यह दूर करेगा, हीमोग्लोबिन की बढ़ाता है, जिससे आपकी खून की कमी दूर हो जाती है। दोस्तों, अगले फायदे की बात करें, किसी को एसिडिटी की समस्या है, कब्ज रहती है, तो उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, पेट में बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, जिनको पेट में जलन होती रहती है, जिससे की वजह से मुंह में छाले पड़ जाते हैं, तो उस पेट को ठंडक रखने के लिए, मत जो पेट में जलन को दूर करने के लिए और कब्ज की समस्या को दूर करने के लिए आप इसका प्रयोग करेंगे। कैसे करना है दोस्तों, तो इसमें भी आपके इसके पत्तों का रस का सेवन ही करना है। सुबह शाम, जैसे मैंने बताया, 10 एम एल के बराबर मात्रा में इसके पत्तों का रस निकाल के सेवन करें, आपकी कब्ज की समस्या दूर करेगी, आपके पेट में जो गर्मी होती है, जो जलन होती है, जो बदहजमी होती है, उसको भी दूर करेगी।
दोस्तों, अब चलिए बात करते हैं जिनका बाल इसमें सफ़ेद हो रहा है तो क्या करना है, इसके पत्तों को ले आएँ, उतनी मात्रा में इसके फूलों को ले लें, दोनों को ला करके और इसको क्या करें, नारियल के तेल में आपको पकाना है। जब औषधियाँ काली पड़ जाएं, यानी कि इसमें से मॉइस्चर निकल जाए, तब इसे आंच से उतार लें और ठंडा करके बोतल में रख के रात को सोते समय इसको सिर में मालिश करें 10 मिनट तक। दोस्तों, अगर आप ऐसा रोज़ डेली करते हैं ना, तो आपकी बालों की ग्रोथ बढ़ेगी, बालों को लंबा घना काला बनाएगा और जो उसमें बाल सफ़ेद होते हैं ना, उनका रोकथाम करेगा, यानी कि बालों का सफ़ेद होने से बचाएगा और सफ़ेद बालों को काला करने में भी काफ़ी मदद करता है। ये है गुड़हल के पत्ते और फूल। दोस्तों, जब आपने जो तेल बनाया है सर पे लगाएंगे तो उस टाइम पे जब तक आप इसका यूज करेंगे कोई भी केमिकल युक्त शैम्पू का प्रयोग नहीं करेंगे, सिर्फ हर्बल शैम्पू का ही प्रयोग करें बालों को धोने के लिए।
दोस्तों, इसको हजारों साल पहले से ही इसका उपयोग किया जा रहा है। इस तरह की हमारे जो आयुर्वेदाचार्य होते थे, जो ऋषि मुनि होते थे, इसका पहले भी प्रयोग करते थे इसी तरीके से अपनी परेशानियों को दूर करने के लिए। दोस्तों, जैसे यह फूल पवित्र पूजा पाठ में प्रयोग किया जाता है, उसी तरीके से हमारे अंदर को शुद्ध करता है। हमारे अंदर बहुत सी ऐसी गंदगियाँ होती हैं जिसको कचड़े होते हैं, जिसको बाहर निकालता है, टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, पेशाब के रास्ते, मल के रास्ते, पसीने के रास्ते से बाहर निकाल देता है। तो हमारे शरीर को यह एकदम बिल्कुल शुद्ध करता है, ब्लड को शुद्ध करता है, तो बड़ा ही दिव्य है। दोस्तों, तो यह रही आज की वीडियो, कैसी लगी जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दूसरी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।